यह कहारी उस समय को दिखाने की कोसिस है जब इंसान मंगल ग्रेंप पर इंसानों के रहने योग अट्पास्वेर बनाने की तयारी में है तो कि साइंटिस्टों को पता था कि इंसान प्रिधिवी की नेजर के साथ जिस तरह खिलवार करना है उसे आगे चलके एक दूसरे ग्र के से साइंटिस्टों की वदद के लिए लगा दिए हैं यह इनसान का पहला मिसन था इंसान की उपिशक्र्णाप के साधे कंटिस्टिस्च को और्ड जोबी लोगे साथ रोवर सामिल है wizard की इंसकी कामुमें मजद करेंगा इक सौलिजिर की तरह इंका यह सफर कुछी समय बाद शुरू होता है पूरे छह महीनों बाद सभी मार्स के आर्बिट में पहुच चुके थे नासा मार्स पर हैविटेवले स्टेशन भी बना चुकी थी जहां दो साल के लिए अक्सीजन पाने और कुछ खाने का इंतजाम भी किया गया था यह मार्स पर लेंडिंग की तयारी में थे इसी भी सोलर फ्लेयर यानि तुफान की वज़े से सिप का भारे नुकसान हुगा सिप के सारे पावर सोस कट हो जुगे थे इसलिए कमांडर केट सांचिस्वों को तुन्ट लेंड करने का आड़र देती है और फुद सिप को रिपेर करने के लिए पीछे जाती है बन्गल के आर्विट में पहुंचना बहुत ही मुस्किल था इनकी लेंडिंग काभी ऊचे मांटेन पर हुई जिससे ये बबल के समाल उड़कते हुए आगे बढ़ रहे थे लेकिन अंते में इनका बबल किसी प्लेन सर्फेस पर जाकर रुका इस लैंडिंग में बट को कुछ चोटे भी आए थी लेकिन बाकी लोग शुरक चुते इधर ये मंगल ग्रैफर पहुच चुके थे तो दूसी तरह उपर इस्पेस सिप में तुफान की वज़े से आग लग गई थी इस हाथसे से कैप्टन बहुत ही देनी हुई थी लेकिन किसी तरह से अपना सूट पाहन ली काफी मसकत के बाद इस्पेस सिप का दर्माज़ा खोल दी जिससे सिप में लगा आग स्पेस में शला गया आखिर में कैप्टन की जान बच पाई बाकी जो कुछ भी प्राबलम थी उसे रिप्वेर कर देती है दूसरी और मार्स पर उल्यों को इस्टेसन के पास लैंड करना था लेकिन ये इस्टेसन से काफी दूर लैंड हुग थे इस्टेसन इनसे कितनी दूरी पर था ये भी पता नहीं था उन्हें इसलिए सबसे पहले इस्टेसन के लोकेशन का पता लगाना है पता लगाने के लिए वहाँ से निकलने ही वाले थे मगर लेंडिंग के वक बड़ को काफी चोटे आई थी जिस वज़र सुष चलने की हलत में नहीं था वह चाहता था कि ये चारों लोग आगे चले जाएं वह मार्स पर पहुच पाया उसके लिए इतना ही काफी था इस तरह चारों लोग उसे वहीं छोड़कर आगे बढ़ती हैं इधर ये स्टेशन को धोरने के लिए निकल चुके थे तो दूसरी तरह इस्पेस में कैप्टन इस्पेस सिप के पावर को रिश्टोर कर रही थी काफी मेहनत के बाद वह इस काम में कामयाब हुई वह मास पर गए उन सांचिस्टों का लोकेशन पता करती है ऐसा करने पर उसे सिप बड़ दिखाई पड़ रहा था जो चट्टान के पास बरे के समान बैठा था बाकी चार लोगों का कुछ भी पता नहीं था अभी भी इस्टेशन की तलास में चारों बढ़ रहे थे आगे की तरफ उन्हें पैदर ही काफी लंबा सफर तरह करना पड़ा आखी में जब इस्टेशन के पास पहुँचे तो वहां के मंजर को देकर उहीं निरासाई हाथ लगी क्योंकि इस्टेशन अब बाद हो चुका था मगर ये कैसे हुआ कुछ भी पता नहीं समय भी इतने के साथ मास पर अंदेहरा होने लगा लेकिन इस पेस्टिप में मौझूद कैपिन उन चारों को अभी तक धूर नहीं पाये थी अकेली होने की वज़े से उसके अंदर घवराहट बढ़ने लगी थी कैपिन इस सब के बारे में प्रिसी पर रिपोर्ट देती है कि अब तक उनके साथ क्या क्या होगा दूसरी और मार्स पर उनके पास खाना पानी यहां तक यह अक्सिजन भी नहीं था सब बिश्टवार हो चुका था 20 साल की कड़ी मेनत खराब हो चुकी थी यहां आने के बार एंवार्मेंट भी ऐसा नहीं था जैसा इनके पास अभी सिर्फ एक घंटे का फिजन बचा है उन्हें में से दो साइंटिस्ट जो एक अच्छे दोस्त हैं दोनों आपस में बाते करने लगें वो दोसी दर डेट और चीप बाते करते हुए पहारी के पास पहुचें वहां का नजारा काफी फुक्सूरत था इस भी दोनों के बीच भहस बाजी हो गई तिकी इस तरह केट पाइलेट होने के बावजूर सही से लेंडिन नहीं कर पाया दोनों के बीच का जगड़ा काफी गंभीर रूप ले लेता है किस भी चीप का हाथ गलती से टेट पर लग गया टेट का पायर फिसला वो पहारी से जाकर नीचे गिर कर मारा गया ऐसा होने पर चीप घबरा जाता है बगर 37 से आखर बाकी लोगों को बताने लगा वो काफी डिप्रेशन में था इसलिए पहार से कुछ कर आथफ़त्या कर लिया मगर उन्हें भी पता है वो आथफ़त्या करने में से नहीं है इसलिए उन्हें चीप की बातों पर भरोसा नहीं हो रहा था दीरे दीरे एक घंटे के लिए जो आक्षिजन बचा था वो अभी खत्म हो रहा था रोबी जी ये तड़ा परदास नहीं हुई इसलिए अपना हिलमेट खोलता है तब ये उन्हें ये कैसी चीज पता चली जिसकी किसी नोंबीद नहीं की थी फेलमेट निकालने के बाद भी हुए सांस ले पा रहे थे बगर ये चमतकार कैसे हुगा किसी को कुछ नहीं मालूम जिसका सच आगे चलके पता चलेगा इधर ये लोग बहुत ही खुश थे तो दोसी तरब कैप्टन को धर्ती से मैसिस मिला वे मिसन से वापस लोटा हैं दूसरी और मंगल पर रात होने से ठंड काफी बर चुकी थी उनके साथ जो रोबोट था अचानक से उनक पर हमला करने लगा जिससे कुछ लोग बहुत ही गंभी रूप से जक्मी हो गए हैं रोबोट ऐसा इसलिए कर रहा था क्योंकि लैंडिंग के वक्त उसके सिस्टेम में कुछ गरबड़ी आ गई थी किसी ओवर जिस भी चीज में मुवेंट देखना था हमला कर रहा था उन पर रोबोट के इस तरह आकरामक होने के बाद वे जान बशाने के लिए किसी जिगन छुप गए हैं सुबह होने पर रोबी को याद आता है सर 1997 में एक मिशन के तहट इन्हों ने मंगल ग्रह पर एक रोवर भेजा था अगर वे रोवर को ढूल लिये तो उन्हें वहां से वेडियो मिल सकता है अगर ऐसा हुआ तो मदद के लिए कॉन्टैक कर सकते हैं इस विजान इलाके में रोवर कहा है इसका भी पता नहीं था उन्हें पर इतना पता था वो इनसे कितनी दूरी पर है कापी समय पाइदल चलने के बाद आखिरकार वे रोवर तक पहुच गया है रेडियो भी मिल गया उन्हें लेकिन उसका 50 सालों से जूज नहीं हुआ था इसलिए वे उसे रिपेर करना चाहते थे रिपेर करने के बाद वह सही हो गया बार बार सिंगनल भेजा गया किसमत अच्छी थी उसका सिंगनल एक सेकल लाइट पकड़ा इस तरह धरती पर उन लोगों के बारे में पता चला मास पर जिंदा है वे लोग स्पेस सिप में मौझूद कैप्टन को भी पता चला वो उन चारों से बाते की साइंटिस्ट मंगल गना पर जिस मकसद के लिए आये थे वह तो पूरा होने वाला नहीं था क्योंकि एक्स्पेसिप में के लिए जो भी समान लाये थे सब खराब हो चुका है इनके पास वापर जाने के लावा दूसरा कोई भी चारा नहीं था लेकिन उन्हें स्पेस सिप तर पहुचने के लिए एक मजबूत राकेट की जिरुरत थी इसलिए क्राप्टन बताती है क कि जहां पर उनका इस्टेशन था वहां से करीब 100 किलोमीटर दूर रसियन प्रॉप सिस्टम है जिसकी मदद से ये मार्स के आर्विट में खुद को लांच कर सकते थे सबसे बड़ी मुसीवत तो यह थी उनके पास सिर्क 19 घंटे थे खुद को लांच करने के लिए क्योंकि बड़ी प्राब्लम तो यह पता चली कि उनमें सिर्फ दो ही लोग बैठ सकते हैं चलते चलते रात हो चुकी थी कमप्रेचर गिर के माइनस में पहुच चुदा था इस बिच उनका रोबोट छुप छुप कर उन पर हमला भी कर रहा था था थोड़ी दूर चलने के बाद उ ऐसा उन्हीं लग रहा था थोड़े समय बाद जैसे तुफान थमा वह ऐसे जो उनके पास रेडियो था वह उसे लेकर भाग जाता है जब दोनों लोग नीज से जागे तो परसान होने लगें वहीं क्रेंड के सूट पर जो कैमरा लगा था उन्हें अपने स्क्रीन पर लगें पूरी देन में विए कैशी जेगें पहुच गएं जहां का नजारा बेलकुल अलग था चारो तरब जैसे गार्डन हो हरी भरी घास से भारा था यह देखकर उन्हें अपनी आखों पर विस्वास नहीं हो रहा था पूरा मंगल गन्या बंजर पड़ा है मगर यहां ह अक्सीजन मास लिखा लिए थे इसी बिच आईसा नजारा क्रियेट हुआ जिसके बारे में इन्होंने सोचा तक नहीं था चिप की बोड़ी से छोटे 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 ब्लास्ट होने लगें ऐसा लग रहा था जैसे उसके अंदर छोटे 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 पटा के फिट की रहे हैं यह इसलिए हुआ क्योंकि मंगल ग्रह पर कुछ अजीब तरह के कीले मुकोड़ी थे यही थे जो मंगल ग्रह की सर्फिस के हर्याली को खा रहे थे क्यों उन कीड़ों को बड़े ध्यान से देखने लगा क्योंकि वह डीने पर रिसर्स करने वाला एक सांचिस था उससे स दास्ट हो रहे थे यही कीड़े इनके लैप को भी तबाह किये थे यानि हमारे अर्थ के लिए मास्ट पर यहीं इलियन है जहांके पेड़ पौद्र से जितना अक्सिजण प्रूस नहीं होता है इससे ज़्यादा तो इन कीड़ों मकौडों की वेस्ट से अक्सिजण जैसा कर पाएंगे वह उन कीड़ों का सेंपल तयार करके रूबी को देता है इस बीच उसकी हलत खराब होने लगी मूंसे ब्लड नी कलने लगा देखते ही देखते सारे इंसक्त उसके उपर चड़ने लगें अपने दोस्त को बचाने के लिए वह खुद की जान दे दिया ऐसा करने पर सारे इंसक्त मारे गएं अब यहां से रूबी अकेला पढ़ चुका था मरने से पहरे उसका दोस्त उस इंसक्त का सिंपल दे दिया था जिसे पिर्थीव पर ले जाकर रिसर्ट कर सकते थे रूबी इस पीस में कैप्टन से कॉंट्रेक करता है कैप्टन उसे व उप्सान पहुचा सकते हैं वह चाहता है कि जल से जल मंगरगरा पर किसी को भेजा जाए ताकि उसका सेंपल कलेक्ट कर सकें जिससे उनका अर्थ भी बस सकता है फूरी दिर में कैप्टन की जाने का वक्त हो गया धरती पर रोवी सब कुछ अपनी आखों की सामने देख रह इसी मौकर का फायदा उठाकर रोवी उस पर अटायक करकि उसका बैटरी निकाल दिया इवन कैप्टन से कांट्रैक किया उस बैटरी की मदर से और खुद को लांच करता है सक्से सुली रोवी स्पेस में पहुचकर जब उसकी तरफ बढ़ने लगा तो कैप्टन भी स्पेस कर आया था कि वे तो बच चुके थे मगर दुख इस बात का था कि उनके साथ ही नहीं बच पाए थे इस तरह वे धर्टी की तरफ निकल पड़ें लेकिन आखिर में उस इंसेक्ट के बारे में पता चला जो काफी मातरा में अक्सिजन प्रवाइड कर सकता था तो यह थी रि नहीं पर समाब होता है थीक्स पर वाचिंग दिस वीडियो